प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध हटने की अटकलों पर विराम लगने के बाद अब प्याज के भाव में नरमी आई है। इससे पहले निर्यात हटने की अटकलों के कारण मंडियों में प्याज के थोक भाव तेजी से बढ़े थे। अब ये स्पष्ट होने के बाद कि प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध पहले से निर्धारित समय तक जारी रहेगा, मंडियों में इसके थोक भाव में गिरावट दर्ज की गई है। हालाँकि प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध सरकार ने कुछ देशों के लिए हटाया है। सरकार ने कारोबारियों को कुछ देशों को सीमित मात्रा में ही प्याज के निर्यात की इजाज़त दी है। केंद्र सरकार ने कुछ देशों में सीमित मात्रा में चौवन हजार सात सौ साठ टन प्याज निर्यात करने की अनुमति दी है। कारोबारियों को ये प्याज बांग्लादेश, बहरीन, मॉरिशस और भूटान को निर्यात करने की अनुमति दी है। केंद्र सरकार ने पिछले साल दिसंबर महीने में प्याज के निर्यात पर रोक लगाई थी और इससे पहले साल 2023-24 की अप्रैल से नवंबर अवधि में सोलह लाख छब्बीस हजार टन प्याज का निर्यात हो चुका है, जो इससे पहले वाली समान अवधि में निर्यात हुए पंद्रह लाख उन्नीस हजार टन प्याज से करीब सात फीसदी ज्यादा है। दरअसल प्याज की कीमतों में आई तेजी को देखते हुए मंगलवार को केंद्र सरकार ने ये स्पष्ट कर दिया है कि प्याज के निर्यात पर लगी रोक फिलहाल नहीं हटने वाली है और यह रोक पहले से निर्धारित 31 मार्च तक जारी रहेगी। सरकार के इस स्पष्टीकरण के बाद मंडियों में प्याज के थोक भाव में जो तेजी आई थी वो गिरावट में बदल गई। lasalgaon मंडी में प्याज की मॉडल कीमत साढ़े चौदह सौ रुपये प्रति क्विंटल के आसपास कारोबार करती दिखाई दी, जो 19 फरवरी की तुलना में करीब 20 फीसदी कम है। प्याज के निर्यात पर रोक हटने की अटकलों के बाद इस पूरे सप्ताह में यानी सोमवार 19 फरवरी को महाराष्ट्र की प्रमुख मंडी lasalgaon में प्याज की मॉडल कीमत में जो तेज उछाल दर्ज किया गया था, अब उसमें गिरावट देखने को मिली है। वहीं दिल्ली की आजादपुर मंडी में इस दौरान कीमत पंद्रह सौ चौरानवे रुपये से बढ़कर अठारह सौ चौवालीस रुपये प्रति क्विंटल हो गई थी, जो अब फिर घटकर चौदह सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल के आसपास पहुंच गई है। दरअसल मंडी के कारोबारियों का कहना है कि निर्यात पर रोक हटने की खबर के कारण उत्पादक राज्य खासकर महाराष्ट्र की मंडियों में दाम बढ़ने लगे, जिससे दिल्ली में भी प्याज महंगा हो गया। लेकिन अब निर्यात जारी रहने की खबर के बाद वापस से मंडियों में प्याज के दाम घटने लगे हैं। आगे कीमतों के बारे में जानकारों का कहना है कि सरकार की नीति और आगे आने वाली नई फसल की आवक पर कीमतें निर्भर करेंगी। Bureau report, market times TV.